तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Haemoglobin के बारे में। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके शरीर में Haemoglobin मतलब शरीर में खून की मात्रा की कमी नहीं होने देना है आपको, क्योंकि अगर आपके शरीर में खून की मात्रा की कमी होगी, आपका Haemoglobin कम होगा तो आपके नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस ज़ीरो हो जाते हैं, आपको सिजेरियन ही करवाना पड़ सकता है। साथ ही आपकी जो प्रेगनेंट आपकी जो डिलीवरी है वो समय से पहले होने के चांसेस भी होते हैं। दोस्तों, अगर आपका Haemoglobin कम होता है तो आपके बच्चे की ग्रोथ पर भी इसका असर पड़ता है। आपको तो नुकसान होता ही है, आपके बच्चे की इम्यूनिटी पावर, उसकी आ, उसको शारीरिक विकास पर भी उसके जो आ, जो उसके जो डेवलपमेंट है वो भी ठीक से नहीं हो पाता है और बच्चे की ग्रोथ पर इसका काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है। तो आप लोग, आप चाहती हैं कि आपका बच्चा स्वस्थ रहे, हेल्दी रहे, उसका वेट भी ठीक ठाक रहे, तो आपको Haemoglobin आपका नॉर्मल रखना है। तो हम बात करते हैं कि आपका Haemoglobin कम से कम कितना होना चाहिए, तो वो है दोस्तों आपका Haemoglobin 11 ग्राम तो होना ही चाहिए, एटलीस्ट 11 ग्राम हो। इससे ज़्यादा अगर कम होता है आपका Haemoglobin तो आपको बहुत सारी दिक्कतें हो सकती है, जैसे आपको चक्कर आना, कमज़ोरी महसूस होना और जल्दी थकावट हो जाना, वीकनेस होना। आपने सुना होगा पैरों में स्वेलिंग आ जाती है, पैरों में या फिर कहीं भी बॉडी में बहुत सारे लोगों को स्वेलिंग की शिकायत रहती है, तो वो भी आपको Haemoglobin की वजह से ही होती है। और चेहरे की रंगत चली जाती है, वाइट हो जाता है, चेहरा मुरझा जाता है, जिसे भी लोग बोलते हैं कि आ, लड़का होने का एक सिम्टम बताया जाता है, तो वो भी बिल्कुल गलत है, वो सिर्फ Haemoglobin की कमी से ही होता है। आपको ठीक से भूख नहीं लगती है और बीपी की शिकायत होती है, जो pregnancy में बीपी बढ़ जाता है वो भी आपकी Haemoglobin की कमी के कारण ही होता है। तो आपको Haemoglobin बढ़ाने के लिए आ, क्या क्या करना चाहिए वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं कि आपका Haemoglobin कम किन कारण कारणों से हो सकता है। pregnancy में अगर आप विटामिन सी या फिर विटामिन डी की मात्रा कम ले रही हो या फिर आप आपको भरपूर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पा रहा हो, पोषक तत्वों की कमी हो रही हो, इस कारण भी आपका जो Haemoglobin है वो कम हो सकता है। फ्रेंड्स, आप Haemoglobin को कैसे मेंटेन कर सकती हैं? अगर आपका Haemoglobin कम है तो आप उसे कैसे बढ़ा सकती हैं? तो आपको ज़रूरत है विटामिन सी लेने की। विटामिन सी में क्या क्या आता है? जैसे कि नींबू आता है, संतरे आते हैं, ये सब आपको लेना है ड्यूरिंग pregnancy. और इसके साथ ही आप ले सकती हैं, गुड़ खा सकती हैं आप, शलजम, ब्रोकली और स्ट्रॉबेरी, ये सब आप लेंगी तो आपका जो Haemoglobin है वो जल्दी बढ़ जाएगा। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि हरी सब्जियां आप खाने में स्टार्ट कर दीजिए, टमाटर, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप अंडा ले सकती हैं, चिकन ले सकती हैं। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि अगर आप चिकन ले रही हैं तो ये जो है आपको कच्चा मांस नहीं लेना, बहुत अच्छी तरह से पकाकर ही आप pregnancy में ले सकती हैं, क्योंकि अगर ये कच्चा हुआ ना थोड़ा भी तो ये आपके बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है। साथ ही आप ड्राई फ्रूट्स ले सकती हैं, खजूर ले सकती हैं, अंजीर ले सकती हैं। रात को दो अंजीर, दो तीन अंजीर को दूध में भिगो कर रख दिया और सुबह उस दूध को पी लिया और अंजीर को खा लिया। इस टाइप से आप अंजीर खा सकती हैं, खजूर खा सकती हैं। और एक और चीज़ है, आप पालक का सूप पी सकती हैं या फिर अगर आपको सूप वगैरह पसंद नहीं आ रहे हैं तो आप ऐसे ही पालक की सब्ज़ी बनाकर भी खा सकती हैं। और मेक श्योर कि आप जो लोहे के बर्तन होते हैं उसमें सब्ज़ी बनाकर खाएँ तो ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, इससे आयरन की कमी दूर होती है। और आप गुड़ के लड्डू खा सकती हैं। गुड़ के लड्डू जैसे कि गुड़ के लड्डू में आप मूंगफली के दाने मिलाकर बनाकर लड्डू एक सुबह खा लिया, एक शाम को खा लिया, ये एक भी खा कर सकती हैं। और सबसे मेन बात, अगर आप आप में Haemoglobin चेक करवाएं और अगर आपका Haemoglobin कम है और डॉक्टर ने आपको एडवाइस दिया, टैबलेट देते हैं, जो भी सजेस्ट करते हैं वो तो सबको ही देते हैं, लेकिन किसी कारण से आप नहीं खा रही हैं तो इसका एक रीज़न ये भी हो सकता है, तो आपको वो टैबलेट नहीं खाना, नहीं मिस करना, वो खाना ही है। तो दोस्तों देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि हमें वो टैबलेट है वो सूट नहीं करते, जैसा कि मेरे साथ भी हुआ था। मुझे भी ना pregnancy टाइम में वो टैबलेट सूट नहीं होती, मुझे वॉमिटिंग हो जाती थी, तो मैंने उनको नींबू के साथ लेना स्टार्ट किया, नींबू पानी के साथ, तो फिर वो मुझे सूट हो गई थी। तो ऐसा आपको भी अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो आप भी कर सकती हैं। और एक और रीज़न होता है आपके Haemoglobin की कमी का, तो वो है दोस्तों कि अगर आप टैबलेट भी ले रही हैं फिर भी आपका Haemoglobin नहीं बढ़ रहा है, तो उसका हो सकता है आपकी बॉडी उसे एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है। तो इस हो सकता है कि आप आयरन और कैल्शियम की टैबलेट एक साथ ले रही हो, तो आपको ये गलती नहीं करनी है। आपको थोड़े-थोड़े गैप से, आधे घंटे के गैप से आपको आयरन कैल्शियम की टैबलेट लेनी है। ज़्यादा से ज़्यादा आप ड्राई फ्रूट्स ले सकती हैं। आप अगर आप अच्छी तरह अपनी डाइट हेल्दी रखेंगी तो आपके बच्चे को भी नुकसान नहीं होगा और आपका Haemoglobin बढ़ जाएगा। तो दोस्तों Haemoglobin के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप प्लीज़ Haemoglobin कम ना होने दें। और जैसा कि मैंने थंबनेल में लिखा था कि जो होने वाला बच्चा है वो Haemoglobin से कैसे पता लगा सकते हैं, तो वो मैंने सिर्फ इसलिए लिखा था क्योंकि आप लोग ना वीडियो को देखते नहीं हैं, और अगर थोड़ा इस टाइप की वीडियोस ज़रूर देखते हैं। अगर मैं आपके लिए और आपके बच्चे के लिए जो हेल्दी वीडियोस होने वाली हैं आपकी हेल्थ के लिए, वो वीडियोस बनाऊंगी तो आप नहीं देखेंगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा थंबनेल में ऐसा लिखा ताकि आप इस वीडियो पर क्लिक क्लिक करो। सो, कैसी लगी वीडियो, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अच्छी लगी है तो कमेंट ज़रूर करके बताना। और आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।